हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 2 है। तो इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए, और अगर video पसंद आएगा तो video को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे देखते हैं क्या पूछा गया हमसे। तो ये क्वेश्चन नंबर 2 है, you know that one upon seven is equal to zero point one four two eight five seven upper bar. Can you predict what the decimal expansion of two over seven, three over seven, four over seven, five over seven, six over seven are without actually doing the long divisions? If so, how? तो यहाँ पर देखो, आपने पहले ही वन अपान सेवन का division किया हुआ है, तो वहां पर जो उसका डेसिमल एक्सपेंशन क्वोशेंट में आता है वो कुछ ऐसा आता है 1 4 2 8 5 7 अपर बार। ये जो अपर बार है ना, ये होल का है, तो मतलब ये जो नंबर होगा ये ऐसे करके रिपीट करेगा 1 4 2 8 5 7 1 4 2 8 5 7, ऐसे करके ये रिपीट करता रहेगा। यहां पर आपको डिवाइड नहीं करना है, बिना डिवाइड किए हुए इनका आंसर बताना है two upon seven, three upon seven, four upon seven, five upon seven, six upon seven. हाँ, ये बहुत ही इजी। देखो कैसे, सबसे पहले आप ये समझो कि अगर मैंने कहा मान लो कि थ्री इंटू वन अपान फाइव है, तो आप इसको क्या राइट कर सकते हो। देखो, अगर किसी नंबर के नीचे कुछ नहीं लिखा तो आप अपान वन लिख सकते हो। मल्टीप्लीकेशन में क्या होता है कि आप डायरेक्ट ऐसे मल्टीप्लाई कर सकते हो, three into one over one into five, तो फर्दर ये क्या आ जाएगा, थ्री अपान फाइव। पहले क्या था, पहले था थ्री इंटू वन अपान फाइव। इसका मतलब ये था कि देखो, अगर हम इसका रिवर्स प्रोसेस करते थ्री अपान फाइव को ऐसे लिख सकते थे क्या, थ्री इंटू वन अपान फाइव। हाँ बिल्कुल, देखो यही तो है, आप ऐसे लिख सकते हो। तो मतलब देखो, हम इसको अलग करके लिख सकते हैं इनटू में, तो सेम प्रोसेस हमें यहाँ भी करना है। जैसे टू अपान सेवन लिखा हुआ है तो हम इसको ऐसे राइट कर सकते हैं two into one upon seven, two को अलग कर लेंगे, बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पर हम अपान वन लगा देंगे, ठीक है। तो हमें कुछ नहीं करना है, हमें बस इसको स्प्लिट करना है। जैसे ये थ्री ओवर सेवन है तो इसको हम लिख सकते हैं थ्री इंटू वन ओवर सेवन। अब सर स्प्लिट करने का क्या फायदा होगा, अभी हम बताएंगे स्प्लिट करने का क्या फायदा होगा। सबसे पहले हम यहाँ पर सॉल्यूशन राइट करेंगे। सॉल्यूशन वी हैव, देखो हमें जो दिया गया है वो ये दिया गया है कि one over seven is equal to zero point one four two eight five seven upper bar, ये हमें दिया गया है। तो नाउ जो टू अपान सेवन है उसे हम राइट कर लेंगे two into one over seven, हम अलग करके इसको इंटू के साथ राइट कर लेंगे। अब देखो इतना करने के बाद में आप टू को टू ही राइट करो, और जहां पर वन अपान सेवन है उसकी वैल्यू तो आपको पता है one upon seven is equal to इतना, तो ये जो वन अपान सेवन है यहाँ पर आप इतना रख दीजिए zero point one four two eight five seven, ठीक है, अपर बार। तो अब देखो अब क्या है कि टू इंटू दिस, अब इतने का तो मल्टीप्लीकेशन आप कर सकते हो, तो इसका मल्टीप्लीकेशन हम ऐसे ही करेंगे। देखो कैसे, टू सेवन जा फोर्टीन, फोर वन कैरी, टू फाइव जा टेन, वन इलेवन, वन कैरी, टू एट जा सिक्सटीन, वन सेवनटीन, वन कैरी, टू टू जा फोर, वन फाइव, टू फोर जा एट, अब यहाँ पर एट आ जाएगा, कैरी कुछ नहीं है, टू वन जा टू, पॉइंट लगा देंगे और जीरो लगा देंगे और ऐसे अपर बार लगा देंगे। तो हमने सिंपली क्या किया, इसको यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारा ये आंसर आ गया। ऐसे ही हम तीनों के लिए करेंगे और हमारा आंसर बिना डिवाइड किए आ जाएगा। तो देखो अगले के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा थ्री बाई सेवन है उसके लिए भी हम ऐसा ही करेंगे, थ्री को अलग कर लेंगे और वन बाई सेवन को ऐसे राइट कर लेंगे, three into one by seven. और हमें पता है कि भाई देखो वन बाई सेवन की वैल्यू क्या है, तो यहाँ पे हम राइट कर लेंगे three into zero point one four two eight five seven और मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब जब इसे हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, टू कैरी, थ्री फाइव जा fifteen, two seventeen, one carry, three eight जा twenty four, one twenty five, two carry, three two जा six, two eight, no carry, three four जा ट्वेल्व, वन कैरी, थ्री वन जा थ्री वन फोर। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा four two eight five seven one. तो ये कब आ गया, ये जब हम थ्री से हमने मल्टीप्लाई किया, ठीक है, तो ये थ्री अपान सेवन का आंसर कितना आ गया, zero point four two eight five seven one. इसी प्रकार से हम अगला फाइंड करेंगे फोर अपान सेवन, किसका फाइंड करेंगे, फोर अपान सेवन का, फोर ओवर सेवन। तो इसमें भी हम फोर को अलग कर लेंगे, वन अपान सेवन को अलग कर लेंगे, तो ये हो जाएगा हमारा four into one by seven. अब हम क्या करेंगे, फोर से zero point one four two eight five seven से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो आगे देखो जब हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट कैरी टू, फोर फाइव जा twenty two twenty two carry two, four eight जा थर्टी टू और प्लस टू कितना हो जाएगा, थर्टी फोर हो जाएगा, कैरी थ्री, फोर टू जा eight three eleven carry one, four four जा sixteen one seventeen carry one, four one जा फोर वन फाइव, यहाँ लगा देंगे जीरो। तो ये हो गया हमारा क्या, देखो जब हम फोर से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा zero point five seven one four two eight. अब अगला जब हम ऐसे ही मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, अगला है हमारे पास फाइव ओवर सेवन, क्या है?
फाइव ओवर सेवन। तो यहाँ पर फाइव को अलग राइट कर लेंगे, five into one over seven. तो अभी के लिए क्या करेंगे हम, फाइव को फाइव राइट कर देंगे और वन ओवर सेवन के प्लेस पर हमें दिया ही गया है one four two eight five seven. इससे हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मल्टीप्लाई करने पे क्या रिजल्ट आएगा, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थ्री कैरी, फाइव फाइव जा twenty five, three twenty eight, two carry, five eight जा forty plus two forty two, four carry, five two जा ten, four fourteen, one carry, five four जा twenty plus one twenty one, two carry, five one जा फाइव टू सेवन। तो ये हमारे पास रिजल्ट कितना आ जाएगा, तो हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा seven four one two eight five. तो ऐसा ही हम लास्ट वाले के लिए भी करेंगे। लास्ट वाला क्या है, सिक्स अपान सेवन। तो सिक्स अपान सेवन को हम राइट कर सकते हैं six into one upon seven. कितना राइट कर सकते हैं, six into one upon seven. तो हम देखो करेंगे क्या, six into zero point one four two eight five seven upper bar से मल्टीप्लीकेशन करा देंगे। तो मल्टीप्लाई कराने के बाद रिजल्ट क्या मिलेगा, देखो सिक्स सेवन जा forty two, two four carry, six five जा thirty plus four thirty four, three carry, six eight जा forty eight plus three fifty one, five carry, six two जा twelve five seventeen, one carry, six four जा ट्वेंटी फोर और plus one twenty five, two carry, six one जा सिक्स टू एट। तो ये आ जाएगा zero point eight five seven one four two. कितना आ जाएगा, zero point eight five seven one four two. और इसके क्या लग जाएगा, अपर बार लग जाएगा। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आप चाहें तो इसे राइट डाउन कर लें या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।